कि अगाई अफ दोस्तों स्वागता अब सुभीक आपके अफने यूटूब चैनल ऐसे आन ऐख्लास पर तो दोस्तों आज की स्वीडिव में हम इस मल्टिमीटर को चलाना सिखेंगे this केे मुल्टिमेटर का पार्ट फस्ट है मेरते रेल फार्ट फस्ट तो आज इस वीडियो में हम इस में रिद्र को चलाना से हिए इसके लाव हमारे पास ईक और मेंटर है जो की अनलोग मिंटर सबसे पैलें आपका नाम है डिजिटल मल्टी मिटर यह कुछ इस तरह का दिखता है आप लोग देख लिजिए तो यह फिलाल अभी ओफ कंडिशन में है यह इसकी नोट है इसको घुमाने पर यह अपनी अलग-अलग वैल्यूस पर सेट होता है अलेक्रिकल क्वाँटिटी में जितनी भी एल्यूस है जैसे की हमारी वोल्टेज हुई डिची वोल्टेज्ज हुई करंड हुआ रजिस्टेंस हुआ कंडिननीटी को यह सबी चक करने के लिए हम इस मिटर को इस्तेमाल में लाते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि AC voltage हम इस मिटर से AC voltage कैसे चैक कर सकते हैं तो दोस्तों AC का symbol जो है आप सब्सक्राइब को पता है कि कुछ इस तरह से होता है जो कि यहां पर यह रहा आप लोग सिंबल को देखिए यह जो सिंबल है, AC का सिंबल है, यानि Alternating Current, तो जहां पर AC का सिंबल है, वहां पर मतलब AC Quantity हम चेक कर से हैं, अब रहाएं अब वह AC Current है या Voltage है, तो यहां पर V लखा हुआ है, तो इसका मतलब इस नोब को अगर मैं इस section में लेकर करके तो मैं एसी वोल्टेज को चैक कर सकता हूं देखिए यह जो सेक्शन है आप लोग दियान से देखिए यहां से होते हुए यह पूरा एक सेक्शन है एसी वोल्टेज का यहां से हम एसी वोल्टेज कर सकते हैं एसी वोल्टेज मिन्स जो हमारे घरों में आती है उसे हम यहां से check कर सकते हैं basically हमारे घरों में जो वोल्टे जाती है वो 220 से लख लिकर के 240 के बीच में होती और इसे चेक कैसे करेंगे इसकी प्रॉब आप लोग देख़ी जी ये इसकी प्रॉब है और ये पिन है इसकी इनके दवारा हम इसे check करेंगे कैसे तो सबसे पहले आपको बता दूँ कि एसी वॉल्टेज चैक करने के लिए हमें एक जो वायर है common में लगानी है common में हमें black wire लगानी है रहसे आप कोई भी wire लगा सकते हैं red या black but हमें black ही लगानी है common black ही मानते हैं उसके के बाद में जस्ट इसके उपर वाला जो है यहां पर लिखा हुआ है वी यानि वोल्टेज ओम यानि रजिस्टेंस और एम यानि एम्पियर मिली एम्पियर मतलब कराट यहां तक हम माप सकते हैं करेंट वोल्टेज और रजिस्टेंस यहां पर हम माप सकते हैं तो इसे हम यह तो इस section में आपको दिखेगा कि यहां पर दो पॉइंट मने हुए है एक पॉइंट है 750 वर्ट का और दूसरा है 200 वर्ट का इसका मतलब यह है कि अगर मैं पॉइंट को इस तरफ करूं दोसों के तरफ करूं तो मैं सिर्फ और सिर्फ AC की 200 वर्ट तक माप सकता हूं 200 से अगर ज्यादा हुई तो हमारा मेटर नहीं मापेगा सिर्फ एक दिखा देगा इसके अलावा अगर 200 से ज़्यादा हमारे पास वर्टेज है तो मैं 750 तर इसको रखूंगा तो चलिए मैं आपको इसको चेक करवा करके दिखा दे तो जैसे ही मैं यहां लगाता हूं तो आप लोग तो दोस्तों यहां पर भी वोल्टेज का सिंबल था यहां भी वोल्टेज का सिंबल है अब यह जो इसने जो सिंबल मनाया है यह डीसी का सिंबल है डीसी का जो ग्राफ होता है कुछ इसी तरह से होता है मतलब कि इसका इतना इतना सेक्शन जो है वो डीसी वोल्टेज चेक क है सकते हैं भीस वोल्ट चेक करना हूं तो यहां उसके बाद में है 2000 में जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये मेरे पास एक बैटरी है और इस बैटरी को हमें रंख बार की साथ लगाया है अब आप इसकी रीडिंग देख सकते हैं लग बग्टिए यह लेका डारी देख सकते हैं लग बगी साथ लगाया है इस पर G1 mm की क Bryce मिल रहे हें इस तरह से अगर मैं इसे गलत प्विक्ष हो डोहजार यह पको दिखाई है कि तो अगर मैं इसे माई तो हमारा इसी खाएगा इसे चाहिं तो देखbuild adapt नहीं मैंट पर लगाता हूँ तो दूस्तों होता कुछ नहीं है हमारा जो मीटर है माइनिस का चिनह दिखाता है माईनिस का मतलब यह है कि आपकी जो वायर है उल्टी लेगी है इसके अलावाद मेटर डैमर्ज नहींुकर तो दोस्तों इसमें आपको एसी वोल्टेज चेक करना पता लग चुका है अब इसके बाद में हम इसमें रिशिस्टेंस चेक करते हैं तो देख एक सने सिंबल है वो यह Oた है že जो सिंबल है ओम का सिंबल है और ओम का सेंबल जो है रेजिस्टेंस का होता है यानि कि यह जो इसका इतना इतना जो सेक्शन है यह सारा का सारा रेजिस्टेंस चेक करने के लिए है तो चलिए हम इसमें रेजिस्टेंस चेक करते हैं और यह आपको बताने की जुरूर्थ हैं नहीं कि 200 ohm तक है हम चेक कर सकते हैं 2,000 तक 20 km तक 200 colaum तक और 2000 km तक रिजिस्टंस हमुआ है किसमें कर सकते हैं तो शबसे पहले हमारे पास जो है यह एक क्रिश्टेंस है आप लो इसे देख सकते हैं इसकी colonial कोडिंग आपको आती है तो आप इसे पहचारीये इसका कलर है रैड रैड येलो और सकते हैं इसे कुछ इस तरह से लगाना है और जो हमारा सेक्शन है रेजिस्टेंस में हम इसे करेंगे पहले ही से हम 200 ओम पर चेक करते हैं क्या ये 200 ओम का है नहीं है हमारी मीटर में कोई रिडिंग नहीं आई इसका मतलब 200 का नहीं है उसके बाद में 2000 का भी नहीं है उसके बाद में 20 क किलोंपे अगर हम चैक करते हैं तो भी 20 किलोंप का भी यह नहीं है अगर हम इसे 200 पर चैक करते हैं तो भी रिडिंग नहीं आती एक ही आता है इसका मतलब हमें 2000 किलोंपे रखना होगा और जब हम हम इसे 2000 किलो-ओम पर रखते हैं तो हमारी डिड़िंग आ चुकी हैं तो आप लोग ये चैक कर सकते हैं ये लग भग कका 220 किलो ओम के बराबर है आप लोग देख सकते हैं और अगर इस रस्टे रिजिस्टेन स्कोलर कोडिंग नकाले तो भी 220 और यानि झेना कि तो य SHी तो जो कलर है यानि कि दो नम्बर प्र है उसके बाद में नग्यरण वह भी दो नमबर प्याटा है उसके बाद स्क्राइब येलो, अब य modes eightself Jeiak इसका मतलब हमें इसे 10 की पावर 4 से multiply करना होगा जब इसे 10 की पावर 4 से multiply करेंगे तो ये 220 किलों के बराबर आ जाएगा तो ये तो बात हुई resistance चेक करने की मैंने आपको AC voltage, DC voltage और resistance चेक करना बता दिया है इसके बाद में ये जो आपका सिंबल है ये डायोड का सिंबल है इस सिंबल पर हमारे डायोड चेक होते हैं या फिर हम किसी वायर को चेक कर सकते हैं तो वायर को हम जब चेक करेंगे तो ये जो मीटर है बीप की वाज निकालेगा जैसा कि आप सुन सकते हैं बीप की वाज नि करेंगे हमारे जो ट्रांजिस्टर होते हैं उसे चेक किया जाता है ट्रांजिस्टर मतलब पी एंप ट्रांजिस्टर एंप ट्रांजिस्टर जितने भी होते हैं उसे हमारे ट्रांजिस्टर है ट्रांजिस्टर लगाने के लिए हमारे पास यह जैक दिया हुआ है यहाँ पर हम इमिटर बेस्न रख इस तरह से ट्र्रावम को समय को आट ड 26 करेंगे इमिटर बेज किलैक्टर यह एंप अलिए उर यह पीने के लिए के लिए मरी होता है ए ए मतलब की ammeter यानी ampere यानी इतने इतने सेक्षन में हम इसमें current चैक कर सकते हैं जैसे कि 2000 micro ampere, 20 million ampere, 200 million ampere इस तरह से हम इस point पर अगर आते हैं तो 10 ampere check कर सकते हैं 10 ampere तक हम इस meter से check कर सकते हैं और इसी 10 ampere को check करने के लिए कि हमर पास एक अलग से पॉइंट दिया होता है यह जो उपर वाला पॉइंट है यह आप लोग जो देख रहे हैं यह दस एमपेर चेक करने के लिए है जैसे कि इसमें लिखा हुआ है दस एमपेर मैक्सिमम यह देखिए तो अगर हमें 10 एमपेर तक करने चाहिए करना हो तो एक प्रोब को निकाल करके यह को मन वाली तो यहीं ही रखनी है यह को मन वाल तो यहीं रहेगी और यह प्रोब आपको उपर वाली में लगानी है कि इसके बाद आप किसी भी चीज में करिंट चेक कर सकते हैं दोस्तों बात और कि दस एंपेर के निचे यह जो आप निसान के रहे है यह डिस सी करने कर सकते हैं डीसी एंपियल चेकर सकेंद एसी नहीं ही चैक कर सकते कि चलिए हम इसमें DC current चैक करते हैं तो जो दी इत्रम चाक करने के लिए हमारा पास एक लोड होना चीन है ये है यह एक DC motor है कि इसे हम चलाएंगे और इसे चलाने के बाद में यह current लेती है कितना current पर चल रही है यह हम हम चेझ करेंगे और इसे हम वॉल्टेज जो है हमारी समसीन से देंगे तो चलिए करते हैं स्थार्ट पोर फोड़ीये जो है यह मसीन की वع Air है आप देख सकते हैं हमने मसीन को स्टार्ट कर लिया वं है कि तो आ यह फिलेखिए लगबग 28 कि अंपनेगा स्रीज में लगता है समानतर में कभी नए लगता है फो सिरीज में लगाना है तो सरीज में अपलोग City लगाना आप prescription जोएन लेनी है एक वार यह जो deals एक वारिये जूर्सहित से आ रही है हमने इसमें लगाए और जोंडारी वहर है जो मीट्र código से द है हमने लोड कि उसरो के साथ अट ऩैच करी है तो चलिए हम इसले लगा देते हैं तो हमने मीट्र को सिर्मट कर लिया है है आप लोग मीटर में रिडिंग की आपे Warsaw मीटर में देख सकते हैं 0.3 MPR यह भी जो मोटर है हमारी क्रांट ले रही है इसी तरह से मैं अगर इस मोटर को रोकूं अपनी हाथ से रोकूं या इसका लोड बढ़ाऊं तो देखिए यह जो मीटर है क्रांट दिखाता है तो यह देखिए लगबग एक एमपेर के साथ भी हम तो दोस्तो जैसे मैं इसको रोगता हूँ यह करन्ट ज्यादा ड्रो करती है ज्यादा गरंट लेती है आप लोग चेक कर सकते हैं तो दोस्तों यह जो सेक्शन था दस एमपेर के लिए था इसके लाब अगराब आपके पास 10 एमपेर एक एमपियर यह कम करंट है जैसे कि 200 million एम्पेर, micro ampere तो आप इस section में चेक कर सकते हैं और जब आप इस section में चेक करोगे तो यह जो आपकी knob है निचे बाले section में लगए यह जो knob है only for 10 ampere के लिए है तो दोस्तों यह जो था हमारा छोटा सा multimeter का tutorial था उम्मीद करता हूँ आप सभी को बहुत अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो चलेगे तो आप हमारी वीडियो को like कर दीजिए और अपने friend circle में इसे share कर दीजिए ताकि मैं ऐसे ही practical आपके लिए लाता रहूँ इसके अलाबा यह किए हमारे पास meter है analog इसके बारे हम अगली वीडियो में जानेंगे इसको चलाना हम सिखेंगे चले दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे ऐसे ही वीडियो के साथ थैंक्यों